हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे औकात को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं। आपको बता दें, औकात के लिए अलग अलग जगह अलग अलग शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इससे कई सारे वर्ड्स यूज कर सकते हैं आप। स्टेटस, औकात के लिए एक वर्ड आप स्टेटस यूज कर सकते हैं, स्टेटस। दूसरा वर्ड आप कर सकते हैं क्षमता। यदि आप स्टेटस और औकात का क्षमता के लिए उपयोग करते हैं तो उसके लिए आप वर्ड यूज करेंगे कैपेबिलिटी। कैपेबिलिटी किसी की क्षमता, क्रय क्षमता या किसी प्रकार की क्षमता हो सकती है। या फिर आप बात करते हैं उसकी एबिलिटी, मतलब किसी प्रकार की चीज को वहन करने की, क्रय करने की क्षमता के लिए आप यूज करेंगे एबिलिटी, एबिलिटी। और हैसियत के रूप में भी आप यूज कर सकते हैं, बोलते हैं ना कि मेरी इतनी हैसियत नहीं है, मतलब स्टेटस, स्टेटस। जैसे एक एग्जांपल देखते हैं, यह कार मेरी हैसियत से बाहर है, मतलब मैं इसको खरीद नहीं सकता, बहुत महंगी है। This car is beyond my capability, this car is beyond my capability. यहाँ पर हैसियत का मतलब हुआ कि मेरी रीच से बाहर है, मेरी पहुँच से बाहर है, मैं इतनी महंगी कार को नहीं खरीद पा सकता हूँ। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं एक और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.